अठारह जून दो हज़ार तेईस कनाडा के सरे सिटी में एक गुरुद्वारे के बाहर गोली चली, जिसमें लोकल गुरुद्वारा बॉडी के प्रेसिडेंट की मौत हो गई। नाम था Hardeep Singh Nijjar. Nijjar Khalistani tiger force K T F का लीडर था। ये संगठन भारत में प्रतिबंधित है। एन आई ए ने निज्जर पर दस लाख रुपए का इनाम भी घोषित कर रखा था। खालिस्तान समर्थकों ने इसे टारगेट किलिंग बताया और इसका पूरा आरोप भारत सरकार पर लगा दिया। इसी तरह का आरोप बाद में कनाडा सरकार की ओर से भी लगाया गया, जिस पर बवाल इतना बढ़ा कि दोनों देशों में फिलहाल तनाव चरम पर है। लेकिन ये कहानी निज्जर की नहीं है, ये कहानी उस व्यक्ति की है जिसे निज्जर की ही तरह टारगेट बताया जा रहा है। निज्जर की हत्या के अगले दिन खून से सनी उसकी लाश का एक वीडियो अमेरिका में निखिल गुप्ता नाम के एक व्यक्ति के पास आया। कुछ देर बाद एक एड्रेस भी आया। उन्नीस जून को गुप्ता ने यह एड्रेस एक अंडरकवर एजेंट, जिसे हिटमैन के तौर पर न्यूयॉर्क में एक टारगेट को खत्म करने के लिए हायर किया गया था, उसे भेजा गया। गुप्ता ने हिटमैन को बताया कि निज्जर भी एक टारगेट था, हमारे बहुत सारे टारगेट हैं। गुप्ता ने हिटमैन से कहा कि अब इंतजार करने की जरूरत नहीं है। अगले दिन यानी बीस जून को गुप्ता ने हिटमैन को फिर से मैसेज किया और कहा कि अब यह प्रायोरिटी है, यानी ये पहली प्राथमिकता है। कहा गया कि उनतीस जून से पहले हर हाल में ये काम निपटाना है। तीस जून दो हज़ार तेईस को निखिल गुप्ता भारत से चेक रिपब्लिक पहुंचा, जहां उसे गिरफ्तार कर लिया गया। ये गिरफ्तारी अमेरिकन एजेंसी के रिक्वेस्ट पर की गई थी। चेक रिपब्लिक ने निखिल गुप्ता को अमेरिका को सौंप दिया। गुप्ता की गिरफ्तारी के करीब तीन महीने बाद नवंबर दो हज़ार तेईस में अमेरिकी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स ने एक खबर छापी, जिसने हड़कंप मचा दिया। निज्जर की हत्या में भारत सरकार का हाथ होने का आरोप कनाडा की ओर से लगाया ही जा रहा था कि अब अमेरिका से भी इसी तरह की खबर आई। फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि अमेरिका की धरती पर एक अमेरिकी नागरिक की हत्या की भारतीय साजिश अमेरिकी एजेंसियों ने नाकाम कर दी। ये अमेरिकी नागरिक कोई और नहीं बल्कि निज्जर की ही तरह खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू था। पंजाब के अमृतसर में पैदा हुआ पन्नू पंजाब यूनिवर्सिटी से वकालत पढ़ने के बाद न्यूयॉर्क चला गया था। आरोप है कि वो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S I की मदद से पंजाब में खालिस्तानी मुहिम को फिर से जिंदा करने में लग गया है। इसी मकसद से उसने सिख फॉर जस्टिस यानी एस एफ जे की स्थापना की। भारत में यह संगठन प्रतिबंधित है। भारत सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में इस पर बैन लगाया था। दो हज़ार बीस में भारत सरकार ने पन्नू को आतंकी घोषित किया था। पन्नून अक्सर अपने भारत विरोधी बयानों की वजह से चर्चा में रहता है। अमेरिकी एजेंसियों ने पन्नून की हत्या की नाकाम साजिश रचने का आरोप भारत सरकार पर लगाया। कहा गया कि निखिल गुप्ता भारत सरकार के हाई लेवल ऑफिशियल के कांटेक्ट में था, जो लगातार निखिल गुप्ता को आदेश दे रहा था। अमेरिकी एजेंसियों ने इस ऑफिशियल को सी सी वन का नाम दिया। अमेरिकी एजेंसियों ने बताया कि सी सी वन ने कई जगह खुद को सीनियर फील्ड ऑफिसर बताया।
उस पर सिक्योरिटी मैनेजमेंट और इंटेलिजेंस की जिम्मेदारी थी। सी सी वन पहले सी आर पी एफ यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के लिए काम कर चुका है। सी सी वन पर आरोप है कि उसने बावन साल के निखिल गुप्ता को अमेरिका में साजिश रचने के लिए हायर किया, बदले में भारत में उसके खिलाफ चल रहे मामलों को खत्म करने की बात कहता है। निखिल गुप्ता फोन पर अमेरिका में अपने एक सहयोगी से संपर्क करता है और ऐसे लोगों की तलाश करने को कहता है जो भाड़े पर हत्या के लिए तैयार हो जाएं। लेकिन यहीं गुप्ता से चूक हो गई। गुप्ता जिसे अपना दोस्त समझ रहा था वो अमेरिकी एजेंसी डी ई ए का खुफिया सोर्स था। ऐसे लोगों को डबल एजेंट कहा जाता है जो एक से अधिक देशों की इंटेलिजेंस एजेंसियों के लिए काम करते हैं। अमेरिकी एजेंसी ने इस खुफिया सोर्स को सी एस कॉन्फिडेंशियल सोर्स नाम दिया है। जून के शुरुआती हफ्ते में सी एस और गुप्ता के बीच बातचीत होती है। सी एस इस काम के लिए एक लाख डॉलर की मांग करता है। सी सी वन ने गुप्ता को न्यूयॉर्क शहर में पन्नून के घर का पता भेजा। गुप्ता ने फोन पर सी एस से बात की और जल्द से जल्द पन्नून को टारगेट खत्म करने की बात कही। सी एस ने गुप्ता को एक हिटमैन से मिलाया। ये हिटमैन भी डी ई ए का अंडर कवर एजेंट था। दस जून को गुप्ता ने मैनहट्टन में एक व्यक्ति के जरिए पंद्रह हजार डॉलर एडवांस पेमेंट हिटमैन को किया। बीस जून दो हज़ार तेईस को भारत के प्रधानमंत्री अमेरिका दौरे पर जाने वाले थे, इसलिए इस प्लान को कुछ दिन के लिए रोकने की बात हुई। लेकिन इसी बीच अठारह जून को कनाडा में निज्जर की हत्या हो गई, जिसके बाद सी सी वन ने गुप्ता को आदेश दिया कि वो काम जल्द से जल्द निपटाए। गुप्ता ने अंडरकवर एजेंट को उनतीस जून तक काम पूरा करने को कहा। उनतीस जून को गुप्ता भारत से चेक रिपब्लिक पहुंचा, जहां उसे गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि अमेरिकी एजेंसियों ने पहले से ही जाल बिछा रखा था। इस तरह से जिस व्यक्ति को निखिल गुप्ता ने मर्डर करने की जिम्मेदारी दी, उसी ने अमेरिकी एजेंसियों के सामने निखिल गुप्ता की पोल पट्टी खोल दी। अमेरिका की ओर से एक लगातार high level Indian government official के इसमें शामिल होने के आरोप लगाए गए। भारत सरकार ने लगातार इन आरोपों को खारिज किया। अब तक इस सीनियर ऑफिशियल का नाम सामने नहीं आया था। अब यानी सत्रह अक्टूबर को अमेरिका की जांच एजेंसी एफ बी आई ने वांटेड लिस्ट जारी की है। इसमें भारतीय नागरिक और सी आर पी एफ अधिकारी रहे vikas yadav पर पन्नून की हत्या की साजिश रचने का आरोप लगाया गया है। अमेरिका के जस्टिस डिपार्टमेंट की ओर से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि भारत सरकार के कर्मचारी उनतीस साल के vikas yadav पर मर्डर के लिए हायर करने और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप तय किए गए हैं। इसी मामले में निखिल गुप्ता की गिरफ्तारी दिखाई गई है, जबकि vikas yadav को फरार घोषित बताया गया है। अमेरिकी एजेंसियों ने vikas yadav को इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड बताया है और कहा है कि एफ बी आई अमेरिका में रहने वाले लोगों के खिलाफ हिंसा या अन्य बदले की कार्रवाइयों को बर्दाश्त नहीं करेगा। इस प्रेस रिलीज में एफ बी आई ने vikas yadav को भारत सरकार के कैबिनेट सेक्रेटेरिएट में कार्यरत बताया है, जिसमें भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी Raw का मुख्यालय है। एफ बी आई ने vikas yadav को सीनियर फील्ड ऑफिसर बताया है, जो कि पहले सी आर पी एफ के लिए काम कर चुके हैं और युद्ध की बारीकियों और हथियार चलाने में एक्सपर्ट हैं। वे भारत के नागरिक हैं और भारत में ही रहते हैं। अब तक ये सब जो कहानी हमने आपको बताई, ये सब अमेरिकी जांच एजेंसी एफ बी आई के दावों पर आधारित है। भारत सरकार ने पन्नून की हत्या की साजिश रचने में किसी भी तरह से अपना हाथ होने से इनकार किया है। भारत की ओर से अमेरिकी एजेंसियों का सहयोग भी किया गया। अमेरिकी एजेंसियों ने इस बात को दोहराया भी है कि भारत सरकार का जांच के दौरान उन्हें पूरा समर्थन मिला है। इसके अलावा एफ बी आई की ओर से vikas yadav को वांटेड घोषित करने से एक दिन पहले ही भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने साफ कर दिया था कि जिस भारत सरकार के कर्मचारी को पन्नून की हत्या की साजिश रचने में शामिल बताया जा रहा है, वो अब भारत सरकार का कर्मचारी नहीं है। एफ बी आई की ओर से vikas yadav को वांटेड घोषित करने के बाद सोशल मीडिया पर लोग अलग अलग रिएक्शंस दे रहे हैं। कुछ लोग vikas yadav की तारीफ कर रहे हैं तो कुछ लोग अमेरिका के आरोपों की आलोचना कर रहे हैं। आलोचना इस बात की हो रही है कि दूसरे देशों में घुसकर अपने विरोधियों को निपटाने वाला, ढिढोरा पीटने वाला अमेरिका किस मुंह से एक आतंकी को न केवल संरक्षण दे रहा है बल्कि उसका बचाव भी कर रहा है। खैर, इस पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें लोकमत हिंदी के साथ। नमस्कार।